आज इस वीडियो में हम बात करेंगे साइकलोजी बाइस के उपर और यह जो वीडियो है आपकी लाइफ की हर सिशेशन में काम देने वाली है इसलिए इसको जितना जल्दी हो आप समझ जाएं मैं सच बता रहूं हैना तो साइकलोजी बाइस क्या होता है psychology bias एक ऐसी चीज है जिसकी वज़े से हमारा mind सही DCN नहीं ले पाता है हम जो भी DCN लेते हैं वो सब गलत होते हैं क्योंकि ये biases mental shortcuts की तरह काम करते हैं जिसकी वज़े से हमारा brain complex situations को समझने में हमारी मदद करता है जो कि हमें लगता है जबकि ऐसा होता नहीं है इसी वज़े से हम सब लोग first जा एक example से समझते हैं मान लेते हैं कि हमारा जो brain है वो computer की तरह काम करता है यानि कि computer है जिसमें you know information है data है और files है तो हम अगर जो भी काम करते हैं daily basis पर computer में तो कही न कहीं इन files को use करते हैं जो repetitive जो हमारी पास information है वही यूज हो रही है बार बार तो यह जो files है यह जो information है यही bias actually यही अगर हम mind से brain से consider करें तो bias है यानि हमारी computer में तो options है you know delete करने का format करने का लेकिन आपके mind में जो information चली गई है बच्वन से लेकिए अब तक census के थुरू उसको कैसे आप डिलीट करोगे और यही चीज बायस करती है कि हम चीजों को कैसे देखते हैं इवेंट्स को कैसे याद लगते हैं और हम क्या choices लेते हैं है लाइफ में यही सारी चीज यह साइकलोजी बाइस के ऊपर वाइस के थुरू होती है और यह बाइस हमारे thoughts, action, behavior, decision, making or judgment इन सब के ऊपर affect डालती है जिसके बारे में हमें पता ही नहीं होता और मैं सच बता हूं यह कोई छोटी चीज नहीं है अगर हम सोचाएं कि छोटी चीज यह कही नहीं हमारी life को destroy कर रही है जिसमें हमारी mental health आ गई है हमारे relationship आ गया है हमारा you know money related problems आ गई है you know कैसी कई सारी ऐसी चीज़े है जो इनकी वजह से हो रही है इन बाइसे की वजह से इसलिए psychology devices को जानना बहुत जरूरी है मैं सच जाता रहा हूं यह कोई small topic नहीं है it's a very huge topic to understand because हम daily even बच्पन से लेकिए अब तक हम bias के थूई अपनी life को चला रहे हैं हम कभी right decision पर पहुच ही नहीं पा रहे हैं बहुत कम time होता है जब हम you know सही decision ले पाते हैं even आप लोगों ने भी देखा हुगा जो भी decision लेते हैं कहीं न कहीं you know old pattern old thinking और जो files पढ़ी हुए पुरानी उनकी वजह से लेते हैं और बाद में हम जाके फज़ जाते हैं हम सब लोग है यहीं हम सब के साथ हो रहा है इसलिए बहुत जरूरी है कि हम अप सब्सक्राइब करना है कि क्या errors हैं क्या ऐसे bugs हैं जिसकी वज़े से हमारे सब्सक्राइब गलत ही हो रहे हम जाकर फसी जा रहा है ना तो उनको find करें और एक एक करके उनको सही करें और यह देखें कि यह आपके actual information है यह कहीं बायस है इसलिए in psychology bias के बारे में समयना बहुत सब्सक्राइब करेंगे कि इतने टाइप के psychology bias होते हैं और यह कैसे काम करते हैं क्योंकि बहुत सारे types के psychology biases होते हैं और हर किसी के बारें पता होना जरूरी है और मैं सच बता रहूं अगर आपने खाली psychology में खाली यह चीज़ समझ ली न बायसे तो आप पुरी life को mastery कर सकते हैं अपने mind को mastery कर सकते हैं क्योंकि हम कहीं न कहीं इतनी चीजों से influence हो जाते हैं हमें पता ही नहीं होता कि हम यह हमारी खुद की information या किसी और है ना तो अगर आप इन biases को समझ जाते हैं एक ही करके और उसको अगर आप life में apply करते हैं तो आपकी growth पक्का ही पक्का है है ना thank you